नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, जय माता दी। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। नवरात्रि के दौरान vashikaran का उपयोग प्रेम और विवाह की समस्याओं के लिए और किसी के जीवन में सौभाग्य और समृद्धि लाने के लिए किया जा सकता है। नवरात्रि एक हिंदू त्योहार है और जो देवी दुर्गा और उनके विभिन्न रूपों के सम्मान में मनाया जाता है। इस नौ दिवसीय त्योहार के दौरान कई लोग अपने जीवन को बेहतर बनाने और सकारात्मक बदलाव लाने के लिए vashikaran की ओर रुख करते हैं। नवरात्र के दौरान vashikaran करने के लिए आपको अपने शरीर और मन को शुद्ध करके शुरुआत करनी होगी। ये उपवास, ध्यान और अन्य आध्यात्मिक प्रथाओं के माध्यम से किया जा सकता है। इसके बाद आपको एक विशिष्ट vashikaran mantra चुनना होगा जो आपकी आवश्यकताओं के लिए उपयुक्त हो। एक बार जब आप अपना मंत्र चुन लेते हैं तो आपको अपने विचारों और ऊर्जा को उसी व्यक्ति या स्थिति पर केंद्रित करते हुए आगे बढ़ना होगा और जिसे आप प्रभावित करना चाहते हैं। प्रत्येक दिन एक विशिष्ट संख्या में इसका जाप करना होगा। इसके अतिरिक्त आप अपने विश्वास और गुरुजी के मार्गदर्शन के अनुसार अन्य अनुष्ठान और पूजा भी कर सकते हैं। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्म्यै नमः। एक बार फिर से आपको मंत्र बताती हूँ। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्म्यै नमः। इस मंत्र का उपयोग प्रचुरता और भौतिक धन को आकर्षित करने के लिए किया जाता है। धन चाहिए तो इसको तैंतीस बार बोले, धन ही धन बरसेगा। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं ह्रीं नमः। इस मंत्र का प्रयोग सभी बाधाओं को दूर करने और सफलता और सौभाग्य लाने के लिए किया जाता है। अगर आप भी किसी भी काम में सफलता चाहते हैं तो आप इस मंत्र का जाप तैंतीस बार करें। किसी भी समय पूरा दिन आप इसे कर सकते हैं। नवरात्रि में ही इसका जाप करें, काम बन जाएगा। ये गुरु माता जी का बताया हुआ अचूक टोटका है, जिसे पढ़कर आप किसी भी, जी हाँ, किसी का भी vashikaran कर सकते हैं। नवरात्रि के दौरान बस इसे करना है। अगर फिर भी आपके मन में कोई भी शंका है, समस्या है, परेशानी है, तो आप गुरु माता जी से संपर्क भी कर सकते हैं। नंबर्स आपको बता देती हूँ, seven five six eight five six triple zero nine. इस नंबर पर कॉल करिए और गुरु माता जी से आप संपर्क करिए, अपनी समस्या का निदान कराइए। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।